उनके जीवन के कई पहलू हैं, पर सबसे महत्वपून पहलू ये है कि वे एक बुद्ध हैं, ये उनका नाम नहीं है, उनका नाम कौतम सिधार्थ है लेकिन वो एक बुद्ध है बुद्ध का मतलब है वे अपने तारकिक बुद्धी से उपर उड़ गए है बु का अर्थ है बुद्धी, धा का अर्थ है धाद बुद्धी यानि तारकिक बुद्धी धाद यानि जो उससे उपर है जो अपनी तारकिक बुद्धी से उपर होता है उससे बुद्ध कहते हैं जो अपनी तारकिक बुद्धी में होता है वो इंसान हमेशा दुखी रहता है कुछ होता है तो दुखी, कुछ नहीं होता तो दुखी, हर तरह से मतलब अगर वे बुद्धी के नीचे हैं तो हम उन्हें बुद्धु कहते हैं अगर आप तारकिक बुद्धी से उपर हैं तो आप बुद्ध हैं अगर आप तारकिक बुद्धी के नीचे हैं तो आप मुर्ख हैं अगर आप तारकिक बुद्धी में हैं तो आप लागातार दुखी हैं तो वे बुद्ध कैसे बने उन्होंने अपने जीवन में कई चीजें आजमाई वे एक छोटे से राज्य के राजकुमार थे क्योंकि किसी योगी ने भविश्यवानी की थी कि वे या तो महान समराड बनेंगे या एक महान संत बनेंगे जब उन्होंने ये भविश्यवानी की तो उनके पिता थोड़ा परिशान हो गए वो नहीं चाहते थे कि उनका पुत्र एक महान संत बने वो उसे एक महान राजा बनाना चाहते थे तो उन्होंने तैय कि वे उसे दुख से दूर क्योंकि उन्होंने सोचा कि किसी दुख या पीड़ा को देख कर वो संत बन सकता है तो उन्होंने उसे पूरे सुख में रखा बहतरीन भोजन, कपड़े और हर बहतरीन चीज जब गौतम 19 साल के थे उनके पिता ने उनकी शादी एक बहुत सुन्दर युवा इस्त्री से कर दी उनको बाकी समाद से अलग एक महल में रखा गया जहां वे पूरे सुख में रहते थे और कभी कोई दुख नहीं देखते थे एक दिन उन्होंने सोचा कि शहर में रत से घूमा जाए उन्होंने सार्थी से कहा मुझे शहर में घूमाओ तो वो घूम ही रहे थे कि उन्होंने एक बुढ़े आदमी को देखा और वो ऐसे चल रहा था उन्होंने अपने जीवन में कभी कोई बुढ़ा आदमी नहीं देखा था उनके पिता ने उन्हें इस सब से बचा कर रखा था, उन्होंने पूछा उसको क्या हुआ, तो सार्थी ने कहा अरे वो आदमी बस बुढ़ा है, ये कैसे होता है उन्होंने पूछा, उसने कहा हर कोई एक दिन बुढ़ा होता है, उन्होंने खुद को देखा, वो एक सुन्द यूवक थे, क्या मैं भी, सार्थी बोला हर कोई, हर कोई बुड़ा होता है, लंबा जीने पर लोग बुढ़े हो जाते हैं, ये उनके लिए एक एहसास था, मैं ऐसा हो जाऊंगा, तब उन्होंने सडक पर एक आदमी को लेटे वे देखा, जिसे कोई बिमारी थी, वो उठ न वो बिमार है, इसका क्या मतलब है, उसने कहा, ये शरीर कभी कभी बिमार हो जाता है, ऐसा किसी को भी हो सकता है, ये बस किसी को भी हो सकता है, मुझे, एक राजकुमार को, ये मुझे भी हो सकता है, ये किसी को भी हो सकता है, फिर उन्होंने खुद को देखा, रहे, मैं ऐस हो सकता हूं फिर वे आगे बढ़े गौतम इससे बहुत परेशान थे तब उन्होंने एक शव यात्रा देखी लोग एक आद्मी का शव लेकर जा रहे थे इस आद्मी को क्या हुआ अरे वो मर गया इसका क्या मतलब है ये हरे को होता है इसे कोई नहीं बच सकता तब उन्होंने कहा मैं क्या कर रहा हूं बस खाना सुक भोगना और बेकार की चीज़ें मैं अपने साथ क्या कर रहा हूं और उनके अंदर संघर्ष और उथल पुथल मच गई अचानक एक राजकुमार होना ये सुक भोगना और ये महल वेगर अचानक उनके लिए बिखर गए और वे सोचने लगे इस सब का तुक क्या है ये शरीर बुढ़ा होगा ये बिमार पड़ सकता है और ये जरूर मर जाएगा मैं अपना पूरा जीवन इसमें किसलिए लगा रहा हूं लेकिन तब तक उनका एक छोटा बच्चा था उन्होंने अपनी पत्नी और बच्चे को देखा वे उस प्यारी पत्नी और उस सुन्दर छोटे से बच्चे को छोड़ नहीं पाए वे संघर्ष, संघर्ष और संघर्ष करते रहे तब तक सवा साल गुजर गया जब वो बालक डेड़ साल का था वे और नहीं रुक पाए आधी रात को एक चोर की तरह, बिना किसी को बताए, वो महल से बाहर निकले और हमेशा के लिए चले गए वे खोजने निकले थे कि मैं इस जीवन के सत्ते को जानना चाहता हूँ वो एक मठ से दूसरे मठ में घूमते रहे ये वो दिन थे जब भारत में कई तरह की पदतियां स्थापित थी एक समय था जब 1800 से जादा पदतियां थी मेरा मतलब सिर्फ संस्थाओं से नहीं है साधना करने के 1800 तरीके योग के 1800 अलग अलग तरीके उस किस्म के नहीं जो आप कैलिफोर्निया में देखते हैं कोई ऐसे कर रहा है कोई वैसे कर रहा है ये वाकई जटिल तरीके थे आज मेडिकल साइंस जैसी होती जा रही है वैसे 25 साल पहले अगर आपको मेडिकल जांच करानी होती तो आप बस अपने फैमिली डॉक्टर से मिलते थे आज आपके शरीर के हर हिस्से के लिए डॉक्टर मौझूद है कुछ साल पहले मेरे घुटने में चोट लगी थी क्योंकि मैं फुटबॉल खेल रहा था और मेरे घुटने में कुछ तूट गया और मुझे वहां से जाना था और फिर भाशन देना था इसी घुटने की चोट की वज़े से मैंने गॉल्फ अपनाया किसी ने मुझे से कहा मुझे एक गॉल्फ किट भेंट किया और कहा सद्गुरू आप कोई दूसरा खेल खेलने के लिए अब बुड़े हो गये तो आप बस गॉल्फ खेलिए तो मैं अटलांटा में कहीं बैठा था किसी जगे भाशन दे रहा था तब मुझे दर्द था और मैं हिल भी नहीं पा रहा था तो फिर आखिर में मेरा मतलब है कि जब मैं बोल रहा था एक आदमी ने हाथ उठाया मुझे लगा कि वो प्रशन पूछना चाहता है लेकिन उसने का सद्गुरू इसके बाद मैं आपके घुटने की जांच करना चाहता हूँ मैं घुटने का डॉक्टर हूँ तो मैंने का अच्छा आप हड़ीओं की डॉक्टर है उसने का नहीं नहीं मैं घुटने का डॉक्टर हूँ तब मैंने पूचा दाया घुटना या बाया आप किसके डॉक्टर हैं तो विशेशक्यता विशेशक्य बनना बढ़ रहा है शायद 50 सालों में एक समय आएगा कि अगर आप मेडिकल जांच कराना चाहें तो चेक अप के लिए 100 डॉक्टरों की जरूरत होगी जब तक आप ये 100 अपॉइंट्मेंट ले पाएंगे तब तक शायद आपको कबर खोदने वाले की जरूरत होगी तब ये बेतुका बन जाएगा आप तीन डॉक्टरों के पास गए ये तो ठीक है अब पाँच डॉक्टरों के पास गए ये चलेगा अगर ये 50-100 डॉक्टर बन जाता है तो ये बेवकूफी होगी है ना योग पदती के साथ ऐसा ही हुआ लोग बहुत छोटी-छोटी चीज़ों में विशेशग्य बन गए हर विशेशग्यता अपने आप में बहुत पहली हुई थी किसी ने आकर अभी मुझे बताया दांतों के डॉक्टर यहां है ठीक है छोड़ देते हैं मिसाल के लिए दंत चिकित सा बस बत्तिस दांत होते हैं ठीक है वे नौ साल पढ़ते हैं बत्तिस दांत और नौ साल की पढ़ाई इसके बावजूद वे इसके बारे में हर चीज़ नहीं जानते शृष्टी की प्रकृती ही ऐसी है अगर आप एक बार में एक दांत का अध्यन करें तो आप देखेंगे कि हर दांत में कुछ खास होता है एक व्यक्ति बस एक दांत के बारे में जानने में पूरा जीवन लगा सकता है कल्पना कीजिए कि अपने मुँ की जांच के लिए आपको 32 डॉक्टर की जरुवत हो आप एक तरासदी बन जाएंगे है न तो जैसे जैसे विशेशक्यता बढ़ेगी एक सीमा के बाद ये हास्यपद बन जाएगा यही योग के साथ हुआ इसने वो सीमा पार कर ली जहां योग की 1800 अलग अलग विशेशक्यताएं हो गए इसी दोरान पतंजली हुए और उन्होंने हर चीज़ को योग सूत्रों में बान दिया ताकि इसका अंतहीन फैलाव कम से कम हो जाए तो जब गौतम हुए वो पतंजली के बाद का समय था फिर भी कई चीज़ें मौजूद थी तो वो एक पद्दती से दूसरी पद्दती में गए उन्होंने समाधी के आठ विभिन तरीकों का अनुभव पाया हम समाधी की बात कर रहे हैं उन्होंने समाधी के आठ अलग अलग तरीकों का अनुभव पाया उन्होंने पाया कि वो सभी शांदार अनुभव थे लेकिन फिर भी उनसे वे मुक्त नहीं हुए तो इस स्थिती में वो एक समान की तरफ गूम रहे थे अभ्यास की एक खास पददी को समान कहते हैं उनका बुन्यादी अभ्यास है कि वे कभी खाना नहीं मांगेंगे वे भोजन की खोज में नहीं जाते क्योंकि वे जीवन चलाने के मूल सहज सभाव को हराना चाहते हैं चाहे जो हो आप हमेशा भोजन खोजते हैं कृपया इससे समझिये आप इसे कई तरीकों से जटल बना सकते हैं लेकिन मूल रूप से आप अर्थ विवस्था के बारे में इतनी जादा बाते करते हैं इसका मतलब है आप हमेशा बस जीवन चलाने के बारे में सोच रहे हैं न जीवन चलाने को बढ़ा-चड़ा दिया गया है पर ये जीवन चलाना ही है, तो उनके लिए एक बुनियादी साधना है, कि आप अपने जीवन चलाने के सभाव को हमेशा अंदेखा करते हैं, आप बस चलते रहते हैं, तो समान बस घूमते रहते थे, कभी खाना नहीं मांगते थे, लेकिन तब की संस्कृती समवेधन शील थ तो वे घर में खाना बना कर उसके पीछे भागते थे, और वो जहां भी उसे खाना खिलाते थे, क्योंकि वे जानते थे कि वो खाना नहीं मांगेगा, आज अगर आप समान बनते हैं, तो अपनी मृत्ती होने तक चलते रहेंगे, उन दिनों, लोग उनकी साधना के प्रती स तमवेदेन शील थे और जवाब देते थे, तो देश में हजारों समान घूमते रहते थे, तो गौतम समान बन गए, और अगर आप खाना मांग नहीं रहेंगे, तब भी आप शहर के पास से गुजरेंगे, ताकि भोजन मिल जाएगा, लेकिन गौतम ने इसे बहुत गंभी और बस चलते रहे, उनमें बस हड्डियां बची थी, बस हड्डियां और लटकती चमडी, वे वैसे हो गए थे, तब वो एक जगे पहुँचे, जहां निरंजन नदी थी, दुरभागे से वो नदी सूख चुकी है, अब मौजूद नहीं है, बस 18-20 इंच पानी, शायद ब पादी में उत्रे, आधी पार करने के बाद, उनमें आगे जाने की उर्जा नहीं बची, वहीं एक पेड की टहनी थी, सूखी डाल, उन्होंने उसे पकड़ लिया, उनमें अगला कदम उठाने की ताकत नहीं थी, लेकिन वो ऐसे आदमी नहीं थे की हार मान ले, वो सकते हैं, जब वो डाल पकड़े हुए थे, उन्हें एहसास हुआ कि वो क्या है, जिसके लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ, वो क्या है, मैं पूरे देश में घूम रहा हूँ, एक मठ से दूसरे मठ जाते हुए, ये सीखा, वो सीखा, वो क्या है, जो मैं खोज रहा हूँ, फिर उनको हिसास हुआ कि वाकई कुछ नहीं है, ये जीवन सब कुछ है, मुझे बस इतना करना है कि उन बाधाओं को हटादू जो मुझे इसे अनुभव नहीं करने दे रहीं। जब उनको हिसास हुआ कि हर चीज उनके भीतरी है, खोजने का कोई तरीका नहीं है, अचानक उनमें अगला कदम और अगला कदम लेने की ताकत आ गई। उन्होंने नदी पार की और आकर उस पेड़ के नीचे बैठके जो अब बहुत प्रसिद बोधी व्रिक्ष है, वो व्र जूद है, वे पेड़ के नीचे बैठ गए, वो पुर्णिमा की रात थी, जो अब 18 मई को आ रही है, वे वहाँ बैठे और इस संकल्प के साथ बैठे, अपने अस्तित्व की परम प्रकृति को या तो मुझे अभी जान लेना है, या मैं बैठा बैठा मर जाओंगा, जब तक मैं इसे जान नहीं जाता, मैं अपनी आखे नहीं खोलूंगा, जब उन्होंने ये संकल्प ले लिया, क्योंकि एक ही समस्या है कि कोई संकल्प नहीं है, हर दो मिनट में आपके इरादे बदल रहे हैं, अगर आप पूरी निष्ठा से लगे हैं, तो ये जानने के लिए कि भीतर क्या है, कितना समय लगना चाहिए, इसे एक पल में हो जाना चाहिए, है ना, क्योंकि तै करने के लिए कोई दूरी ही नहीं है, समय सिर्फ तब लगता है, जब कुछ दूरी की यात्रा करनी हो, है ना, अगर यात्रा के लिए कोई दूरी ही नहीं है, अगर मैं पू तो आप पहले ही जीवित और जारी हैं, बोध होने में कोई समय नहीं लगता क्योंकि आपको कोई एक खास चीज नहीं करनी है। और उन्होंने देखा कि वे अब एक आनंद की अवस्था में हैं और वे उनके चेहरे पर चमक देख पा रहे थे। तब वे लोग उनके आखें खोलने और शिक्षा मिलने का इंतजार करने लगे। पास यातना के सिवा कुछ नहीं था। जब उन्हें आत्मग्यान हुआ तब उन लोगों ने उन्हें छोड़ दिया। क्योंकि वे कुछ गंभीर चीजें सुनना चाते थे। उन्होंने कहा कुछ पकाव चलो खाते हैं। शिश्यों ने सोचा हमारा वक्त बरबाद हो गया। उनके जीवन में कई सुन्दर घटनाय हुई है। बुद्ध होने के बाद एक दिन वे नदी के किनारे टहल रहे थे और फिर जाकर एक पेड़ के नीचे बैठ गए। इसलिए नहीं कि नीचे बैठने के लिए पेड़ सबसे अच्छी जगह है। आप जानते हैं चीटियां काट सकती हैं। क्योंकि उन दिनों के सिर्फ वही रियल स्टेट होती थी, तब हर जगह इमारते ही इमारते नहीं होती थी, तो बैठने के लिए पेड़ एक अच्छी सुखद जगह होती थी, कड़ी धूप में बैठने के बजाए आप पेड़ के नीचे बैठते थे। अपने काम में माहिर एक जोतिश नदी पर आया और किनारे पर पैरों के निशान देखे। या ध्यान देने का तरीका है, जिससे किसी के पैर देखकर कोई ये सटीक भविश्यवानी करता है कि वो क्या करेगा। कि वो एक समराड से मिलेगा। तब उसने इस भिख्षू गौतम को पेड़ के नीचे बैठे देखा। जब उसने ये देखा, तो सोचा कि या तो मेरा जोतिश पूरा गलत हो गया है, या मैं मुर्ख बन रहा हूँ, या मैं किसी तरह के भ्रह्म में हूँ, यहां क्या हो रहा है। तब उसने गौतम के पास जा कर पूछा, आप कौन हैं। गौतम तब एक तरह की जजजीत जैसी अवस्था में थे। उन्होंने कहा, मैं कोई नहीं हूँ, मैं बस कुछ नहीं हूँ, लेकिन आपके पैर किसी समराठ की तरह हैं। आपको दुनिया जीतनी चाहिए। गौतम बोले, वो मैं करूँगा। लेकिन युद्ध से नहीं। देखिए, आप दुनिया को दो तरह से अपना बना सकते हैं। या तो जीत कर, या शामिल करके। मैं या तो आप पर कबजा करके, आपको बांध कर और आपसे मन चाहा कराके अपना बना सकता हूँ, या आपको अपने एक हिस्से के रूप में शामिल करके। दोनों तरीकों से कोई चीज या कोई इनसान आपका हो जाता है। लेकिन अगर आप जीतने का रास्ता लेते हैं, तो ये हमेशा आपके लिए सिरदर्द बना रहेगा। अगर आप शामिल करते हैं, तब इससे जीवन में जबरदस्त प्रगती होगी। उन्होंने कहा, मैं दुनिया का समराठी हूँ, तब उसने कहा, आप एक भिक्षू हैं, आपके पास कुछ नहीं है। मेरे पास कुछ नहीं है, और मैं कुछ नहीं हूँ, इसलिए हर चीज मेरी है। यहां तक की गणितग्य भी आपको सिखाने की कोशिश कर रहे हैं, कि शून्य और अनंत एक ही चीज है। तो आपके नो थिंग बनने का मतलब यह नहीं, कि आप बेकार हो गएं। आपके नो थिंग होने का अर्थ है, आप सब कुछ शामिल करने लगे हैं। आपके कुछ होने का मतलब है कि आप सिर्फ वही हो सकते हैं। आप नो थिंग हैं, यानि आप जैसे चाहें वैसे हो सकते हैं। यह जीवन इसी तरह बनाएं। अगर उत्तरदाई होने की आपकी शमता पर कोई रोक नहीं है, तो किसी भी पल में आप जो चाहें वो हो सकते हैं। तो गौतम ने कहा, वैसे भी मैं दुनिया का समराठ हूं। अगर आपको यही शब्द पसंद है, लेकिन मैं असल में कुछ नहीं हूं। क्योंकि हर चीज वैसे भी मेरी है। अगर आप देखते हैं कि मैं हर चीज के लिए जिम्मेदार हूं। तो हर चीज आपकी है, कोई व्यक्ति आपका कैसे बनता है। उन पर हग जमाने से या उनकी जिम्मेदारी लेने से। क्योंकि आप उनकी जिम्मेदारी लेते हैं, वे आपके बनते हैं, वरना नहीं है, है न? अगर आप जबरदस्ती उन्हें अपना बनाते हैं, तो वे कभी आपके नहीं होंगे, हाँ या न? अगर आप जबरदस्ती किसी पर हग जमाएंगे तो क्या वे कभी आपके होंगे? वे आपके कभी नहीं होंगे तो ये जोतिशी बैठ गया उसने कहा आप एक भिक्षू हैं आपके पास कुछ नहीं है और आप कह रहे हैं कि आप जजजीत हैं माफ कीजिए और आप कह रहे हैं मैं कुछ नहीं हूँ और हर चीज आपकी है ये क्या है? गौतम ने कहा आप आईए आपके लिए मेरे पास एक तरीका है आप जीवन की भविश्यवानियां करने में व्यस्त हैं मेरे पास योजना है आप जीवन की भविश्यवानिया क्यों करते हैं? आप एक योजना बनाने और उस पर अमल करने में नाकाबिल हैं इसलिए आप भविश्यवानियों पर निर्भर हैं है न? हाँ या न? अगर आप एक योजना बना पाएं और उस पर अमल कर पाएं तो क्या आप भविश्यवाणियों पर निर्भर होंगे? नहीं. तो गौतम ने कहा, आप भविश्यवाणियां करने में व्यस्त हैं? मैं यहां हूँ, मेरे पास योजना है. आईए, मेरी योजना का हिस्सा बन जाएए. हम कुछ अलगी चीज सच कर दिखाएंगे. आपको इस योजना का हिस्सा बनना चाहिए. हम कोई शांदार चीज सच कर सकते हैं. यही दुनिया, इसी दुनिया को स्वर्ग में बदला जा सकता है. अगर हम सब स्वर्ग की योजना के अनुसार चलें, है न? हाँ या न? सवाल सिर्फ यह है, कि एक संभावना और एक वास्तिविक्ता के बीच एक दूरी होती है. क्या हमें वो दूरी तै करने का साहस और प्रतिबतता है? बस इतनी सी बात है. क्या हमें वो दूरी तै करने के लाता है.